स्क्रीन पर मैं आपको ये जो तस्वीरे दिखा रहा हूँ ना इसे देखकर आज के समय में पूरी दुनिया शौक है विगाउस आस्ट्रिलिया ने दुनिया की जिहां वर्ल्ड्स फुल्ली आटोनमस रोड ट्रेंस बनाकर तियार कर दी है एक ट्रक है उसके पीछे एकोर ट्रेलर उसके पीछे एक और और उसके बीछे एकोर ट्रेलर काफी इनोवेटिव सलुशन है ये इसके लिए 150 किलोमीटर का डेडिकेट प्राइविट हॉल रोड भी तैयार करके रखा है ओनली फॉर दिस ट्रक्स Mineral Resource Company ने इस तरह की सलुशन को Hexagon Company के साथ मिलकर बनाया है सो आइए में आपको एक क्लिप दिखाता हूँ जहां पर Chief Executive Officer क्या कह रहे है इस तरह की टेक्नोलोजी के बारे में इस तरह की टेक्नोलोजी के बारे में इस तरह की आपने वीडियो में सुना इसकी capacity काफी जादा हाई है एक ऐसा triple trailer vehicle 330 tons of iron ore carry कर सकता है automation से driver fatigue पूरी तरह से खत्म हो जाएगा operating cost significantly नीचे आएगी fuel consumption भी काफी तेजी से घटेगा और emissions भी घटेगे अब मैं आपको बताता हूँ कि भारत को कैसे फाइदा हो सकता है अगर हमने इस तरह की technology ले आए तो सबसे पहले तो increased uptime का एक बड़ा benefit हमें मिलेगा because automated road trains के जरिये 24 घंटे हर दिन 7 days of week हम इसे operate कर सकते हैं इससे uptime increase होगा और downtime decrease होगा और चाहे कैसा भी weather हो कुछ परक नहीं पड़ेगा no effect of breaks, sleeps, continuous ये पूरा operation किया जा सकता है और इससे हमारी logistic cost आप यकिन नहीं मानोगे लेकिन 30% reduce हो सकती है और ये मैं नहीं कह रहा है ये studies में पाया गया है studies बता रही है कि autonomous road trains potential रखते हैं to reduce freight cost by 30% वैसे हमारे देश में dedicated freight corridors का construction तो तेज़े से शुरू है जो कि of course अपने आप में ही पूरा revolution ला देंगे बट अगर हम इस तरह की भी technology ले आए और dedicated corridors create कर दे autonomous truck के लिए भी तो आपको क्या लगता है कि भारत का logistic cost पूरी तरह से चाइना को टकर दे देगा let us know in comments और साथी में अगर आपको ये वीडियो जरा से भी informative लगी है ना तो please अपने friends and families के साथ भी शेर कीजे दाकि उन्हें भी ऐसी ऐसी innovative technologies के बारे में पता चले